और नमस्क्तार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक को पुरा तोड़ के दिख्ए और विडेयो को तो ऐसा टेक्निकल गुरुजी ने क्यों किया फोन को तोड़ के चुरा चुरा कर कैसा कर क्यों दिखा इस वीडियो में आपको इसके बारे में बात करने वाला हूं तो इस वीडियो को एंटर देखेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलेगा तो चलिए शुबारम कर समसंग के लांज देट पर जब टेक्निकल गुरुजी ने सेमसंग सामने से बुला है ता तब गुरुजी ने सब्सक्राइब के समय बहुत ही सारी बहुत ही अच्छी बाति की तर श्यांजे मैं 10 ऐसा है बलकि फोन ऐसा कुछ भी मजा नहीं उस फोन के अंदर उनको ऐसा मा बाना जा रहा था कि वो खुदी कमपणी में शामिल हो चुके और वो उनको पे किया गया उनको पेड़ प्रमोशन किया गया है यह सैमसंग की तरफ से सैमसंग ने उनको सामने से बुलाया था ऐसा लग रहा था और वहाँ पे जाकि उन्होंने बहुत ही ज्यादा सिर्फ अच क्योंकि सब ज्यादा ट्रेनिंग में था और जो अच्छा फोन था और M10 के उपर वीडियो नहीं बनाई क्योंकि उसमें मजा नहीं था फोन के अंदर और उस फोन की बुराया नहीं बताना चाहते थे क्योंकि उनको पे किया गया था इस चीज़ के लिए अब बात होगी य साउमी का जो रेडमी नोड 7 नोड 7 पो रेडमी को जो यह फेवर्वरी मंत में लांच होने वाले यह बहुत ही काफी हद तक सैमसंग M10 से बहुत जादा अच्छा है तो पर ऐसा टेक्निकल गुरुजी ने क्यों किया तो इसी टॉपिक को लेके जो मनुकुमार जैन उन्हो के टाइम वो सब उनके लिए पेड़ प्रमोशन था उनको हर एक वर्ड के लिए पैसा मिला था ऐसा मनुकुमार जैन का कहना है अब कुछ देर बाद जब टेक्निकल गुरुजी ने वह टूट पड़ी मनुकुमार जैन के थूप की गई तब टेक्निकल गुरुजी आग ब लाउंच होने का इंडिया में भी आएगा नहीं आएगा पर ऐसा माना तो जा रहे कि फेबरुबरी तक आ जाएगा रेडमी नोट सेवन तो उन्होंने क्या कि चाइना से वह फोन मंगवा है उसके अन्बोक्सिंग करके दिखाए और अन्बोक्सिंग की तो की स्पेसिफिक वह कौन सा भी फोन हो हर फोन टूटता है और अगर आप इतना जोर लगा कि उस फोन को तोड़ेंगे तो यह सब उन्होंने वह पूरा गुस्ता निकालने के लिए शाओमी की ब्रैंड इक्विटी गिराने के लिए यही उन्होंने काम किया था क्योंकि मनु कुमार जैन ने अब कंक्लूजन पर आते हैं क्या मनु कुमार जैन ने ठीक किया कि नहीं जी हाँ उन्होंने एकदम ठीक किया उन्होंने जो सच्चाइटी वही बताई क्योंकि आज टेक्निकल गुरुजी को 11 मिलियन यानि एक करोड से भी ज्यादा लोग फॉलो करते हैं एक करोड से ज्य इसकी स्क्रीन देखने मिलती है एचीडी फूल एचीडी ऐसा कुछ भी नाम नहीं लियाता उन्होंने तो यह इस चीज़े सब प्रमोशन पर आती है सब पैसा मिला था उनको इस सब चीज़े करने का तो मुझे मेरा तो यह ही कहना कि मनु कुमार ने एक साइड से ठीक ही कि यह टूइट करके कि टेक्निकल गुरूजी ने हमारे साथ धोका किया और यह उनको वो उनके जो ऑडियन्स उनको भी धोका दे रहे हैं कहीं न कहीं क्योंकि बात एकदम सही है जब फोन में इतनी बुराईया है और आप इतनी अच्छा ही बता रहे तो वह तो हुना ही है न यह तो आप कहीं न कहीं अपने जो ऑडियन्स उनके साथ भुकाई कर रहे हैं इसलिए कुरूजी ने आग बबुला हो चुके थे इसलिए उन्होंने जो रेड्मी नोट 7 उसके बारे में ऐसा का और फोन को तोड़ के मरोड की जिस तरह कैसे भी करके उसको तोड़ के दिख लग्छेड प्रमोशन मतलब पे करके ओलते है कि हमारी ये बुरा हाहे मतबताु बुआ है मनुकुमार ज throw बे एक तसे footage करता है पर चाहीं किया एक तरह से एक मुझे तो लगता है कि 70% सही किया और सिर्फ 30% कई ना कई मुझे खराबी लगती है अब बात कर लेता है टेक्निकल गुरुजी गुरुजी ने यह सही ने किया ना ही खुद के चैनल के लिए ना ही उनके ओडियेंस के लिए खई ने गई यह शायद उनके चैनल को हाम कर सकता है मेरा तो बस एक कहना था अगर आप अपने ओडियेंस का ट्रस्ट नहीं जीत पा रहे है तो आप सक्सेस्फूल यूट्यूबर होने के बाद भी एक अंसक्सेस्फूल यूट्यूबर है और अच्छा इंटरेक्शन करना सबसे ज़्यादा जरूरी है तो बहुत बहुत शुक् मेरे इस वीडियो को एंटरेक्ट देखने के लिए आकरे में बस इत्ता ही कहता हूं जय हिन जय पारत